हेलो एवरिवन आजम बनाएंगे अंगूरी ठंडाई और ग्रीन और ब्लैक अंगूरों से बनीए अंगूरी ठंडाई पीने में बहुत ही टेस्टी होती है अगर आप लोग इसे गर्मी के मौस्त में बना कर पी ओगे तो ना ही तो आप लोगों को ये धकान होने देगी और आप लोगों को काफी अनरजी भी तो मैं आप लोगों का रेकोमेंट करणगी की आप लोग एक रावद अप्सrüöd जरूर करें अब ली है मैंने कुंडी, तो मैं इसे ट्रडिशनल तरीके से बना रही हूँ, कुंडी में मैं डालूंगी भीगेवे बादाम, इन बादाम को हमें क्रेश कर लेना है अब इन बदाम के साथ में मैं डालूँगी मिश्री तो मेरे पास है धागे वाली मिश्री वो धागे वाली मिश्री में यूज करूँगी अगर आप लोगों के पास धागे वाली मिश्री नहीं है तो आप लोग दाने वाली मिश्री भी यूज कर सकते हो या फिर इसमें चीनी का भी यूज कर सकते हो लेकिन ये जो धागे वाले मिश्री होती है ये हमारी लिए काफी फायदेमद होती है इसलिए मैंने इसका यूज किया है इसके अंदर जो धागा है वो हमें अलग कर देना है तो आप चाहिए इसमें मिश्री डालो चाहिए चीनी डालो वो पहले ही डालेजिए क्योंकि ये चीनी डालने से या फिर मिश्री डालने से हम इसमें बाद में जो भी इंग्रीडियन डालेंगे उनका पेश्ट असानी से बन जाएगा अब साथ में ही मैंने दो चमच खस-खस को पानी के अंदर विगो कर रख दिया था वो खस-खस हम इसके अंदर डाल देंगे तो बादाम और खस-खस दोनों आपको पहले विगो लेने हैं मैं आदाम का चिलका निकाल देना है और खसको बाद में इस के बीद कमच डालेंगे सsat से आध डालेंगे! नहीं तो आप लोगों के पास अगर कुंटी नहीं है तो आप लोग इन सब को मिक्सी में डाल करके फिर इन सब का पेश्ट बना सकते हो लेकिन यह जो ट्रेडिशनल तरीका मैंने पनाया है इससे इसका टेस्ट काफी अच्छा आता है अब इसमें डालेंगे थोड़ से पिश तो उसके बाद में आप इसमें दो से तीन चमच पानी डालेंगे और इन्हें दुबारा से मैश करेंगे तो इस तरह से इनका बिल्कुल फाइन पेश्ट बना कर तयार कर लेना है अब लेने हैं दो गिलास तो गिलास के अंदर पहले मैंने डाल दिया है सेंदा नमक उसके बा तो यह पीने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है आप लोग इसे होली पे इंजोए कर सकते हो यह आपको बिल्कुल भी थकाननी होने देगी और अब हमने जो अंगूर का जूस निकाल के रखा है वो इसमें डाल देंगे तो मैं गिलासों को जूस से पूरा फिल न देना है और यह हमारी ठंडाई बनकर तयार है तो अगर आप लोगों को रेसीपी पसंद आई है और चैनल पर पहली वार आए हो चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए और पास में जो बैल आइकन का बटन है उसमें और पे क्लिक कर दिजिए ताक कि जब भी मैं कोई नई वीड वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिलें तो आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर